board exam ki tayyari kab start करनी चाहिए कि अच्छे नंबर आ जाए। देखो भाई, मैं बहुत सारे ऐसे बच्चों को भी जानता हूँ कि जिन्होंने आखिरी वक्तों में तैयारी कर कर ए ग्रेड लिया है, मगर उन्होंने कुछ स्ट्रेटजीज़ फॉलो करी थी जिसकी वजह से उनका ए ग्रेड आया था। तो अगर आज की वीडियो देखते हो तो वो स्ट्रेटजीज़ भी आपको पता चल जाएगी। अच्छा, अब वो बच्चे जो 10 महीने पहले तैयारी शुरू करते हैं तो उनकी कितनी परसेंटेज आ सकती है या वो कितनी ला सकते हैं, और वो बच्चे जो एक दिन पहले तैयारी शुरू करते हैं उनकी कितनी परसेंटेज आ सकती है और वो किस तरह से अच्छी तरह तैयारी कर कर अच्छी परसेंटेज ला सकते हैं एक दिन में, तो इसके ऊपर बात करेंगे। सही है। देखो, अच्छा टीचर वो नहीं होता जो आपको अच्छा लेक्चर दे, सिर्फ आपको पढ़ाए। अच्छा टीचर वो होता है जो आपको गाइड भी करे कि आपने पेपर में किस तरह से जो है वो अच्छी तरह से प्रेजेंटेशन रखनी है और किस तरह से जो है वो अच्छे नंबर लाने हैं। तो मैं यही कोशिश कर रहा हूँ कि आपको गाइड करूँ, क्योंकि भाई मुझे पता है कि आप लोगों का दिल आजकल पढ़ने में थोड़ा कम लग रहा है, तो इसको थोड़ा ज़्यादा पढ़ने में लगाओ, क्योंकि ये आपके लिए बड़ी ज़रूरी चीज़ है तालीम। सही है, यही आपको आगे लेके जाएगी आने वाले वक्तों में। अच्छा, अब वो बच्चे जो 10 महीने पहले पढ़ाई start करते हैं, तो देखो भाई बहुत हद तक चांस होते हैं कि वो 85 प्लस नंबर ले आएँ। ठीक है, 85 प्लस नंबर, 85 प्लस नंबर या 85% से प्लस जो है उनकी परसेंटेज आ जाए। लेकिन मैं ऐसे भी बच्चों को जानता हूँ कि जिन्होंने यकीन मानो कोचिंग जो है ना 10 महीने पहले ही शुरू कर दी थी बोर्ड एग्ज़ाम से। ठीक है, यानी जैसे ही नया सेशन शुरू हुआ उन्होंने जो है वो कोचिंग में एडमिशन ले लिया और पूरे साल उन्होंने तैयारी करी, मगर जब रिज़ल्ट आया तो उनकी परसेंटेज थी 40-50। अब मसला क्या था, वो कोचिंग तो आ जाते थे लेकिन कोचिंग आकर वो करते थे हंसी मजाक, पढ़ाई में दिल नहीं लगाते थे। ठीक है, तो इस वजह से क्या हुआ कि उन्हें कोचिंग आने का फ़ायदा नहीं हो सका। तो आप लोग अगर कोचिंग जा रहे हो ना तो कोशिश करा करो क्लास के टाइम पर ना प्रॉपर क्लास लिया करो और दूसरे बच्चों को भी जो है वो क्लास लेने में मदद किया करो, ताकि आप सबके लिए भला हो। हाँ, उसके बाद फिर आप अपने दोस्तों में हो, दोस्तों के साथ हंसी मजाक करो, हम भी करते हैं कभी कभार, लेकिन क्लास के टाइम पे क्लास, ठीक है, क्लास के टाइम पे हंसी मजाक नहीं। हाँ, अगर 8 महीने पहले तैयारी शुरू करते हो और अच्छी तरह से तैयारी करते हो तो भी उम्मीद है कि 85% प्लस आ जाए या 85 आ जाए। ठीक है, 85 आ जाए। अब आप बोलोगे सर दोनों में सेम है, तो भाई देखो 8 महीना एक अच्छा टाइम होता है, 8 महीने में आपको बहुत टाइम मिल जाता है जो कोर्स है वो कवर करने का। 10 महीने पहले करोगे तो ये है कि कॉन्सेप्ट ज़्यादा अच्छे क्लियर होंगे, 8 महीने पहले करोगे तो ये है कि कुछ ना कुछ कम हो जाएगा लेकिन नंबर अच्छे आ जाते हैं। सही है। अब 6 महीने पहले तैयारी शुरू कर रहे हो, ठीक है, 6 महीने पहले, तो उम्मीद है कि आप जो है वो 75 प्लस नंबर ले लो। ठीक है, मैं खुद भी जो है वो 10-8 महीना पहले तैयारी शुरू करता था और मेरी परसेंटेज जो है वो आ जाती थी 80 सेवेंटीज़ के अंदर अंदर। सही है। तो अगर 6 महीना पहले तैयारी शुरू कर रहे हो जो कि अभी चल रहा है आपका, तो 75 प्लस उम्मीद है आप ले लो। हाँ, अगर गेस पेपर फॉलो करते हो, दूसरी चीज़ों को करते हो तो ज़्यादा नंबर भी आने के चांसेस हैं।
अब आ जाते हैं इन इन पर, एक दिन पहले जो तैयारी करते हैं। देखो भाई, ये तो फिर लक पे डिपेंड करता है कि आपने गैस पेपर से क्वेश्चन करे एक दिन पहले और वो लग जाए तो फिर आपकी परसेंटेज सिक्सटी या सिक्सटी फाइव आ जाए। लेकिन एक दिन पहले तैयारी करने से ज़्यादा कोई फ़ायदा नहीं हो पा रहा होता। ठीक है, मैंने आ, नहीं देखा, इतना टाइम हो गया, सालों हो गए पढ़ाते हुए, मेरी नज़र में कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं गुजरा कि जिसने एक दिन पहले तैयारी करी हो और उसने सेवेंटी प्लस या एटी प्लस नंबर ले लिए हो। नहीं, मैंने ऐसा नहीं देखा। मैं खुद भी ऐसा नहीं कर सकता। एज अ टीचर भी अगर मैं पूरे साल किसी बच्चे को पढ़ाऊँ और एग्ज़ाम से एक दिन पहले मुझे ये बात पता चल जाए कि उस बच्चे ने पेपर नहीं देना, मैंने पेपर देना है, मैं तो टीचर हूँ, आप तो बोलोगे सर आपके तो अच्छे नंबर आने चाहिए, लेकिन मैं भी फिर नाइन्टी एटी परसेंट नहीं ला सकता। क्यों? क्योंकि देखो टीचर को भी तो फार्मूले याद करने पड़ेंगे ना, फार्मूले उसको पता होने चाहिए न्यूमेरिकल लगाने में, क्योंकि न्यूमेरिकल में डेरिवेशन तो नहीं करूँगा, जस्ट फार्मूला लगाऊंगा, और की पॉइंट्स तो मुझे चलो पता होंगे, शॉर्ट में निकाल लूँगा, और न्यूमेरिकल में फंसूंगा और डेरिवेशन में फंसूंगा, शॉर्ट एम सी क्यूज़ में निकाल लूँगा क्योंकि वो आसान होते हैं। वो आप जो है वो बहुत टाइम पहले भी अगर आपने कुछ पढ़ा है तो आप कुछ ना कुछ नॉलेज शेयर कर देते हो, लेकिन डेरिवेशन के लिए आपको जो है वो स्टेप्स पता होने चाहिए और आपको कॉन्सेप्ट आने चाहिए और न्यूमेरिकल, तो उसके लिए आपको कम से कम भी जो है ना तीन चार महीने पहले बैठना पड़ेगा जब जाके आपका होगा। सही है, तो उम्मीद है कि सिक्सटी परसेंट या इससे कम कम, हाँ, लेकिन पास होने के चांसेस तो रहते हैं अगर अच्छी तरह से तैयारी की जाए, गैस पेपर को फॉलो कर लिया जाए। अच्छा, दस दिन पहले तो भी सेम ही सिनेरियो है, लक पर है कि भाई आप जो गैस पेपर कर रहे हो या मॉडल पेपर कर रहे हो उससे क्वेश्चन लग जाए। हाँ, अगर बीस दिन पहले तैयारी के शुरू करते हो तो उम्मीद है भाई कि आपके साठ परसेंट से ज़्यादा नंबर आ जाए, साठ परसेंट से ज़्यादा नंबर आ जाए। लेकिन ये कोई सही टाइम नहीं होता तैयारी करने का, ये सही टाइम नहीं होता कि भाई आप जो है वो बीस दिन पहले तैयारी शुरू करो। कोशिश करो कि तैयारी कम से कम भी ना छः महीने या आठ महीने पहले तैयारी शुरू करो, वरना अगर इतने कम में करोगे तो फिर आपको पता है क्या सीखोगे। अगर चलो अच्छे नंबर आ भी गए ना तो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाते हैं, बच्चा ज़्यादा सीख नहीं पाता, क्योंकि देखो पूरा साल तो आपने नहीं पढ़ा ना, आखिर वक्तों में फिर कैसे आपके अच्छे नंबर आएंगे। चलो अच्छा, चार महीने पहले तैयारी शुरू करते हो तो उम्मीद है भाई सत्तर परसेंट से प्लस नंबर आ जाएँ, और कॉन्सेप्ट थोड़े कम क्लियर होंगे, क्योंकि मैंने ऐसे बच्चे देखे हैं जो क्रैश क्लासेस में आते हैं ना तो उनके नंबर तो अच्छे आ जाते हैं क्योंकि वो फाइव ईयर से तैयारी कर लेते हैं गैस पेपर से और सत्तर परसेंट ले आते हैं, मगर उनके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते हैं, मतलब उनको पता नहीं होती चीज़ें ज़्यादा, ठीक है, वो पास हो जाते हैं। पर दो महीने पहले वही है भाई सिक्सटी फाइव परसेंट नंबर आ जाएंगे, ठीक है, और एक महीना पहले तो भाई वही साठ परसेंट के नंबर है, बीस और एक बीस और तीस दिन में क्या फ़र्क हो गया, ठीक है, तो वही साठ परसेंट। तो तैयारी जल्दी शुरू करोगे अच्छे नंबर आएंगे, देर में शुरू करोगे तो मसला बनेगा, सही है। अब मैं आपको एक बात बता दूं, चाहे कभी भी तैयारी शुरू कर रहे हो, तैयारी कभी भी शुरू कर रहे हो, गैस पेपर में जो क्वेश्चंस होते हैं ना उनको ज़रूर सॉल्व किया करो। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, देखो भाई गैस पेपर में अगर आपने कोई क्वेश्चन सॉल्व किया, वो एज it is board के एग्जाम में आ गया, तो आपने अगर उस क्वेश्चन में दस मिनट लेने थे ना, पहली बार अटैम्प्ट में, तो अगर वो क्वेश्चन आप पहले ही सॉल्व कर चुके हो और फिर एग्जाम में भी आ गया तो आप वही क्वेश्चन पाँच मिनट में कर लोगे। ये मेरा खुद की आजमाई हुई चीज़ है। क्यों? क्योंकि आपने एक बार सॉल्व किया हुआ होगा तो आपके दिमाग में स्टेप्स होंगे कि अगला स्टेप क्या है, अगला स्टेप क्या है, अगला स्टेप क्या है, और आपकी राइटिंग भी तेज़ होगी, आप अच्छी तरह से कर सकोगे, अच्छी ग्रामर यूज़ कर सकोगे, अच्छी प्रेजेंटेशन यूज़ कर सकोगे। तो गेस पेपर में जो क्वेश्चन है ना उन्हें ज़रूर सॉल्व करो, ठीक है। देखो पेपर ऐसा होता है कि पढ़ने वाला बच्चा उसे दो घंटे में भी कर सकता है। मैं खुद ऐसे बच्चों को जानता हूँ, मैं मेरे मैं भी जो है ना कभी कभार आधा घंटा पहले पेपर सॉल्व कर लेता हूँ, और वो भी बहुत अच्छा बी शीट लेकर, ऐसा नहीं कि सिर्फ ए शीट पे ही सॉल्व कर लिया, नहीं, बी कॉपी सी कॉपी लेकर भी, ठीक है। तो पर उसके लिए ये होता है कि मैंने उस क्वेश्चन को पहले कभी करा हुआ होता है, ठीक है, पहले खुद से सॉल्व किया हुआ होता है। हाँ, ऐसा नहीं हो सकता कि भाई मैंने बस क्लास में समझा और फिर उसको लिख लिया और उसको बस नज़रों से यूँ यूँ गुजारा और फिर पेपर में चला गया। तो फिर वो जब नज़रों से यूँ यूँ गुजारते हो ना आप, तो पेपर में जाके फिर वो नज़रें निकल जाती है आपके दिमाग से। जब एक एक स्टेप आप खुद से लिखते हो ना तो आपको वही पता होता है हाँ अगला स्टेप, अगला स्टेप, अगला स्टेप क्या है। तो इसीलिए गेस पेपर में जो क्वेश्चंस मौजूद हैं उन्हें अच्छी तरह से बार बार सॉल्व करो, ठीक है। अच्छा, सिर्फ गेस पेपर नहीं, कि ऐसा नहीं है कि भाई आप हमारे गेस पेपर ही सॉल्व करो, आप मुख्तलिफ कोचिंग से गेस पेपर ले सकते हो, आप पास पेपर ले सकते हो, आप फाइव ईयर ले सकते हो, उनमें भी क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो सेम होता है, तो आप उन्हें भी सॉल्व करो। और ये मैं छोटी छोटी बातें सिर्फ इसलिए गाइड कर देता हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं पढ़ना तो चाहते हैं मगर मोटिवेशन नहीं मिल रही होती। अब मोटिवेशन कहाँ से आएगी? वो टीचर देगा। मैंने तो बहुत बार ऐसा भी देखा है कि टीचर ना अगर सही तरह से ना पढ़ाए या टीचर सही तरह से गाइड ना करे तो बच्चा खुद भी कोशिश नहीं करता। तो टीचर का बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है, पढ़ाने में, क्योंकि गेस पेपर भी तो टीचर ही बना के दे रहा है ना आपको, खुद तो आप नहीं बना रहे हो। खुद बनाओगे तो फिर पता नहीं लगे या ना लगे, क्योंकि आप पहली बार पेपर दोगे, पहली बार उसको पढ़ रहे हो चीज़ों को, तो इसीलिए टीचर का बड़ा रोल होता है। तो मैं चाहता हूँ कि यार आप लोग आगे बढ़ जाओ ज़िंदगी में, कुछ सीख लो। तो ये जो छोटी छोटी बातें होती हैं ना, तैयारी कब शुरू करें, तैयारी कैसे करें, तैयारी जो है वो किस चीज़ को देख के करें और किस तरह से क्वेश्चन सॉल्व करें, प्रेजेंटेशन क्या रखें, ये सब नंबर मैटर करते हैं। ये सारी चीज़ें board exam में मैटर करती है। पूरे साल आप मेहनत करते हो, तीन घंटे मिलते हैं उसे रिप्रेजेंट करने के लिए। तो बातें अगर दिमाग में होती हैं ना तो चीज़ें अच्छी हो जाती हैं। और मैं तो आपको पता है भाई, आप लोगों का इंटरव्यू लेने तक आता हूँ जिस दिन आपका board exam होता है, तो कितना ज़्यादा डीपली मैं जाकर आप लोगों को दिल से पढ़ा रहा होता हूँ, तो इसलिए छोटी मोटी बातें बताता हूँ। अच्छा, वीडियो पूरी देखिए तो कमेंट सेक्शन में वेल डन ज़रूर लिख देना, ताकि फिर आगे भी इस तरह की वीडियो बनाऊँ। अगर पसंद नहीं कर रहे हो तो फिर टाइम मेरा भी जा रहा है, तो इसलिए मैं भी इसे सेव करूँगा, ठीक है। तो आगे बताना ज़रूर कमेंट सेक्शन में किस तरह की वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए। अगर नहीं चाहिए तो मना कर देना, चाहिए तो यस कर देना, सर हाँ वीडियो बनाए इस तरह की। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़। कीमती दुआओं में ज़रूर याद रखना।